क्या आप कृष्णा की एक जादुई कहानी सुनने के लिए तैयार हैं? दूर द्वापर युग में वृंदावन की हरी भरी धरती पर कन्हैया अपनी बांसुरी की मीठी धुन बिखेर रहे थे। तभी दूर से एक पुकार सुनाई दी, कन्हैया, जल्दी आओ, जल्दी आओ। कन्हैया मुस्कुराए और धुन रोक दी। यह आवाज तो सुदामा की लगती है। सुदामा दौड़ते हुए आए, उनके चेहरे पर घबराहट साफ झलक रही थी। कन्हैया, कुछ अनहोनी हो गई है, सुदामा हौंसते हुए बोले। हमारे गांव में एक अंधेरा साया छा गया है। फसलें सूख रही हैं, नदियां सूख रही हैं और एक अजीब सी हवा चल रही है जो सबकी शक्ति छीन लेती है। कन्हैया ने सुदामा को शांत किया और पूछा, तुमने ये अंधेरा कब से देखा? कल रात से, सुदामा ने जवाब दिया। और और मैंने जंगल में एक अजीब सा जीव देखा। वो इतना काला था कि उसमें से आग निकल रही थी। कन्हैया की मुस्कान गायब हो गई। उन्होंने आकाश की ओर देखा, मानो किसी अनदेखी शक्ति से बात कर रहे हों। समझ आ गया, कन्हैया ने धीमे स्वर में कहा, ये तमस का प्रभाव है। लगता है पृथ्वी पर एक बार फिर अंधकार का राज फैलाने की कोशिश हो रही है। बच्चों, ये तमस कोई साधारण बुराई नहीं थी। यह एक जादुई शक्ति थी जो खुशियों और उम्मीदों को चुरा लेती थी। और अब लगता है उसने वृंदावन को अपना निशाना बना लिया था। कन्हैया जानते थे कि उन्हें जल्द ही कुछ करना होगा। उन्होंने सुदामा को आश्वासन दिया, चिंता मत करो सुदामा, मैं तुम्हारे गांव को बचाऊंगा, लेकिन इसके लिए मुझे थोड़ी मदद चाहिए। कोई भी मदद, कन्हैया, सुदामा बिना किसी हिचकिचाहट के बोले। आप बस कहिए, मैं क्या करूं? कन्हैया ने सुदामा को एक रहस्य बताया। वृंदावन के जंगल में एक गुप्त कुंड था। उस कुंड के जल में एक अलौकिक शक्ति थी जो तमस के अंधकार को दूर कर सकती थी। लेकिन उस कुंड तक पहुंचना आसान नहीं था। जंगल में कई खतरे छिपे हुए थे। सुदामा थोड़ा घबराए, लेकिन फिर उन्होंने हिम्मत जुटाई। अपने मित्र की खातिर वो किसी भी खतरे का सामना करने के लिए तैयार थे। तो कन्हैया और सुदामा, दो अनोखे साथी, जंगल की ओर चल पड़े। रास्ते में उन्हें कई बाधाएं आईं। जहरीले सांप फुफकारते हुए उनका रास्ता रोकते, कांटेदार झाड़ियां उन्हें लहूलुहान कर देती और अजीब सी आवाजें उन्हें डराती। लेकिन कन्हैया और सुदामा एक दूसरे का साथ देते हुए आगे बढ़ते रहे। कन्हैया अपनी चतुराई से खतरों को पार करते और सुदामा अपनी दृढ़ता से हर मुश्किल को पार कर लेते। कई दिनों की यात्रा के बाद कन्हैया और सुदामा जंगल के बीचों बीच स्थित गुप्त कुंड तक पहुंच गए। कुंड एक अंधेरी गुफा में स्थित था और चारों तरफ भयानक जीव घूम रहे थे। कन्हैया ने सुदामा को गुफा के बाहर इंतजार करने को कहा और वे अकेले अंदर चले गए। गुफा के अंदर अंधेरा था और हवा में एक अजीब सी गंध थी। कन्हैया ने अपनी बांसुरी बजाई और उसकी मधुर धुन ने गुफा के अंधेरे को दूर कर दिया। धीरे धीरे कन्हैया कुंड के पास पहुंचे। तभी अचानक कुंड से एक भयानक आवाज सुनाई दी, कौन है जो मेरे कुंड के जल को चुराने की कोशिश कर रहा है?
कन्हैया ने निर्भीकता से कहा, मैं कृष्ण हूँ और मैं इस कुंड के जल का उपयोग तमस के अंधकार को दूर करने के लिए करना चाहता हूँ। कुंड से फिर एक आवाज आई, तुम्हें ये जल नहीं मिलेगा। तमस का अंधकार ही इस दुनिया का सच है। कन्हैया ने अपनी बांसुरी बजाई और उसकी मधुर धुन ने कुंड के जल को कंपा दिया। तभी अचानक कुंड से एक चमकदार प्रकाश निकला और तमस का अंधकार दूर होने लगा। कुंड से निकले प्रकाश ने जंगल के हर कोने को रोशन कर दिया। सूखी हुई फसलें फिर से हरी भरी हो गईं, नदियां फिर से बहने लगीं और लोगों के चेहरे पर फिर से मुस्कान आ गई। कन्हैया और सुदामा ने तमस के अंधकार को हमेशा के लिए दूर कर दिया था। वृंदावन में फिर से खुशियों का राज स्थापित हो गया। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि दोस्ती में बहुत शक्ति होती है। हमेशा अच्छाई और बुराई के बीच लड़ाई होती है और अंत में हमेशा अच्छाई की जीत होती है। हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, चाहे कितनी भी मुश्किलें क्यों न हों।